नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं amiodarone tablet के बारे में, जो आपके मार्केट में अलग अलग ब्रांड नेम से मिल जाती है। बट हम बात करने वाले हैं tachyra टैबलेट की, जो कि सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाई जाती है, जिसकी एमआरपी आपको लगभग सिक्सटी वन रुपीज़ देखने को मिल जाती है। इस पे एमआरपी कम है, लेकिन अभी एमआरपी बढ़ चुकी है। तो दोस्तों, amiodarone आ, ये किस बीमारी में दी जाती है, कब इसका यूज़ किया जाता है, क्या इसको लेने से क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, क्या इसकी डोज रहती है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। amiodarone यह एक एंटी अरिथमिक मेडिसिन होती है। आ, इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है हार्ट रिदम को नॉर्मल करने के लिए, मेंटेन करने के लिए। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपकी हार्ट बीट थोड़ी सी बढ़ी और ये गोली ले ली। इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है एट्रियल फेब्रिलेशन जैसी लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन में। इसमें जो आपकी हार्ट रिदम होती है वो बहुत फास्ट हो जाती है, जिसकी वजह से आपको हार्ट में ब्लड क्लोट्स हो सकते हैं, स्ट्रोक आ सकता है, हार्ट फेल हो सकता है, तो ये कुछ इससे प्रॉब्लम हो सकती है। आर्ट्रियल फेब्रिलेशन में क्या होता है, जो हार्ट के ऊपर के जो दो चैम्बर होते हैं वो इरेगुलर और जोर जोर से धड़कने लगते हैं, बिकॉज वो नीचे वाले चैम्बर से आउट ऑफ सिंक हो जाते हैं, इसी वजह से वो जोर जोर से धड़कने लगते हैं। आ, कई लोगों को इसके सिम्टम्स देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन इसके सिम्टम्स में आपको फास्ट हार्ट बीट, सांस लेने में कठिनाई होना, कमजोरी महसूस होना, तो ये इसके कुछ सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। अब हम बात करें अगर इसके साइड इफेक्ट्स की, तो दोस्तों साइड इफेक्ट्स में कफ की प्रॉब्लम, चक्कर आना, धुंधला दिखाई देना, हेडेक की प्रॉब्लम, कॉन्स्टिपेशन मतलब कब्ज की दिक्कत, भूख का कम लगना, आ, पेट में दर्द होना, थकान रहना, तो ये कुछ साइड इफेक्ट आपको इसके देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपकी हार्ट बीट स्लो रहती हो, मतलब कि ब्रैडीकार्डिया हो, तो आपको इसका यूज़ नहीं करना चाहिए, या फिर हार्ट ब्लॉकेज की प्रॉब्लम हो तो उसमें भी ये नहीं दी जाती है, मोस्टली इन सेकंड और थर्ड डिग्री जो हार्ट ब्लॉकेज होता है उसमें। अगर बात करें हम इसकी डोज की, तो दोस्तों जो डोज होती है वो पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड करती है कि इसकी क्या डोज दी जाती है, क्योंकि ये आपको 50 एम जी में और 200 एम जी में भी मिल जाती है। थैंक यू दोस्तों, होप आपको समझ में आ गया होगा। आपका कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।